The Hindu Rashtra channel में आपका स्वागत है।
रामनगरी Ayodhya पहुंचे Kumar Vishwas ने किए Ramlala के दर्शन, बोले पूरी होने जा रही 500 वर्षों की तपस्या। देश के प्रख्यात कवि Kumar Vishwas सोमवार को Ayodhya पहुंचे। यहां उन्होंने Ramlala और हनुमानगढ़ी के दर्शन करने के साथ ही Saryu के दर्शन किए। कुमार ने Ram Mandir निर्माण को लेकर कहा कि 500 वर्षों की तपस्या पूरी होने जा रही है। Ayodhya में बन रहे भव्य श्री Ram Mandir के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम से पहले प्रख्यात कवि Kumar Vishwas Ayodhya नगरी पहुंचे। इस दरमियान यहां उन्होंने Saryu का पूजन अर्चन किया। इसके साथ ही हनुमानगढ़ी और Ramlala का दर्शन भी किया। Ayodhya पहुंचे Kumar Vishwas ने Ramlala के प्राण प्रतिष्ठा और Ram Mandir को लेकर कई बातें कहीं। Kumar Vishwas ने कहा कि Ayodhya आगमन किसी भी मनुष्य के लिए मोक्ष और पुण्य जैसा है। मनु की राजधानी और पहला मनुष्य और मानव यही तैयार हुआ था। हम हो कहीं के भी, लेकिन मूल निवासी Ayodhya के हैं। Kumar Vishwas ने कहा कि Ram Mandir पर 500 वर्षों की तपस्या अब पूर्ण हो रही है। Kumar Vishwas ने कहा कि यह दुर्भाग्य है कि ऐसा समय हम लोगों को देखना पड़ा और उससे भी ज्यादा दुर्भाग्यपूर्ण है कि लोकतंत्र आने के बाद भी Ram Mandir राजनीति का विषय बना रहा। वहीं काशी, Ayodhya और मथुरा पर बोलते हुए Kumar Vishwas ने कहा कि पारस्परिक सहमति से सभी को तीनों देवस्थान छोड़ देना चाहिए था। वहीं विपक्ष को प्राण प्रतिष्ठा के आमंत्रण पर कहा कि राजनीतिक उत्तर नहीं दूंगा। Ayodhya पहुंचे Kumar Vishwas ने कहा कि प्राण प्रतिष्ठा सौभाग्य का क्षण है और मुझ जैसे व्यक्ति के लिए सफलतम क्षणों में है। वह लोग सौभाग्यशाली थे जिन्होंने आजादी देखी, जिन्होंने Ramlala को देखा। वह मल्लाह सौभाग्यशाली थे जिन्होंने राम को गंगा पार कराई। ऐसे ही हम भी सौभाग्यशाली हैं जो इस क्षण के साक्षी हैं। पहले की Ayodhya और अब की Ayodhya में जमीन आसमान का अंतर बताते हुए कहा कि Ayodhya विकास की प्रक्रिया में शामिल है। पहले Ayodhya को देखकर मन में कष्ट होता था। मैंने Ramlala का विवादित ढांचा भी देखा है, Ramlala का दर्शन टेंट में भी किया है। साथ ही अब जब मंदिर के निर्माण का कार्य पूरा होने जा रहा है तब भी दर्शन कर रहा हूं। आगे भी हम दर्शन करते रहेंगे। Ayodhya के विकास को लेकर विश्वास बोले कि आज Ayodhya विकास के राह पर अग्रसर है।